हेलो दोस्तों, जय माता दी। मैं रूबी आपके अपने यूट्यूब चैनल gaon ki Manshi में आप सभी का ढेर सारा स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और एकदम मज़े में होंगे, मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ आप सभी की दुआओं की वजह से। और आज आप सभी हमारा नया अवतार देख रहे होंगे। गले में हमने मंगलसूत्र डाल रखा है और ये छोटा सा हमने पेंडल डाल रखा है। आ, इसका कान का भी था पर वो टूट गया है तो इसलिए हमने नहीं पहना है। और हम कर रहे हैं इस टाइम मेकअप और तैयार हो गए। ये देखिए पैरों में महावर वगैरह हमने पहले ही लगा लिया था, तो तैयार हो रहे हैं दोस्तों। और आज बनेगी raksha Bandhan special video, तो उसी के लिए इसी खुशी में हम तैयार हो रहे हैं। पर मेकअप कर रहे हैं तो मेकअप के लिए हमारी जो है वो लिपस्टिक खो गई है और जो जो चीज़ें हमें लगानी है वो हम निकाल के रख रहे हैं। और आज हम पूरा मेकअप करके ही वीडियो बनाएंगे। आईलाइनर, मस्कारा और फेस पाउडर, काजल सब कुछ हम लगाने वाले हैं। और हाथों में हमने चूड़ियाँ वगैरह सब पहन लिया है और गेटअप देख रहे हैं। आज हमने सीधा पल्ला करा हुआ है तो पूरा हम अच्छी तरह से तैयार होंगे। फेस पाउडर लगाने के लिए हमारे पास ब्रश ही नहीं है दोस्तों, पता नहीं ब्रश हमने कहाँ रख दिया है, मिल ही नहीं रहा है, तो हाथ से काम चलाना पड़ रहा है। थोड़ा थोड़ा हाथ से ही काम चला लेंगे, पता नहीं हमने कहाँ रख दिया है। और ये देखिए, ये देखिए इससे काम चलाना पड़ रहा है हाथ से ही। और नेल पेंट वगैरह हम लगाएंगे इसके पास बाद। वैसे हमने फेयर लवली लगा ली है और क्या बोलते हैं प्राइमर, प्राइमर भी हमने लगा लिया है। बस फटाफट से तैयार होते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं हमारा लुक।
इस बैग में से निकला इतना खजाना।
तो ये देखिए दोस्तों, अब हम मस्कारा लगा रहे हैं। लगभग हमारा मेकअप जो है वो हो गया है, थोड़ा सा हाइलाइटर लगाएंगे बस।
रुक जाओ थोड़ा।
कैमरा को आंख में डाल दोगी? कैमरा को आंख में डाल दोगी? के हमारी रसोई में। और अब चूल्हे में आग जलाने लग गए हैं। पहले चूल्हे में आग जला देंगे, फिर हम बर्तन में मिट्टी लगाएंगे क्योंकि थोड़ा सा लकड़ी पकड़ने में टाइम लगेगा।
चूल्हे की आग जो हमारी वो बहुत अच्छे से जल गई है। अब हमने कढ़ाई चढ़ा दी, इसे गर्म होने देंगे। इसमें डालेंगे सबसे पहले दूध। तो जो सामान हम लेके आए हैं उनको दिखा देते हैं आप सभी को। ये हमने चीनी ली है और ये है गरी का बुरादा ढाई सौ ग्राम, छोटी इलायची, ये है मिल्क पाउडर और ये है दूध। तो सबसे पहले दूध को ही हम डालेंगे कढ़ाई में, इसलिए कढ़ाई को उतार के दोबारा से चढ़ा दे रहे हैं क्योंकि धुआं काफी निकल रहा है। और अब हम कुछ लकड़ी लगा देते हैं जिससे धुआं कम निकले।
मम्मी
हाँ बेटा, क्या दे दें? ये बाद में देंगे आपको। हटो बाबू, एक साइड हो जाओ, एक साइड हो जाओ।
दूध दे देंगे।
हाँ ठीक है, दिखाओ बेटा इधर लाओ पास में। ये देखिए, ये हम इसमें लेंगे एक पाव दूध और ये एक पाव दूध है, हमारे गिलास का मेजरमेंट है। इसको डाल देंगे कढ़ाई में। फुल फैट मिल्क है दोस्तों ये। और दूध को उबलने देंगे।
अकेला लिया
क्या अच्छी लग रही है आपको?
ये ये माला है,
ये क्या है? माला नहीं है, ये मांग टीका है। हाँ <laughs> हाँ मांग टीका।
मंकीटा है।
जाओ आप खेल लो उधर बाबू, बहुत धुआं है ना यहाँ।
मामा मौसी से नमस्ते करो उधर जाके।
आओ या आओ बताएं, आओ बताएं कहाँ करना है। धुआं लग रहा है, उसका आने के बिल्कुल हिम्मत नहीं पड़ रही है। कोई बात नहीं, आप जाओ। ये हमने छोटी इलायची ली है दोस्तों और इसका हम बनाएंगे पाउडर।
अब नहीं लगे।
आपको कोई काम नहीं है इसका, ये छोटी इलायची।
मामा मौसी से नमस्ते करवाओ।
नमस्ते कर लो। तो इलायची हमने ली है लगभग आठ से नौ, नौ इलायची हमने ली। और धुआं काफी लग रहा है। देखिए दोस्तों, मेरी आंख से आंसू बहना चालू हो गया है, लगता है मेकअप निकल जाएगा।
अरे वो खट्टी रहेगी।
तो अब हम चीनी डालेंगे इसमें,
हमें दो।
दूध में।
और ये हमने कटोरी ले रखी है, इस कटोरी से एक कटोरी हम इसमें डालेंगे चीनी। दूध हमारा उबलने लग गया है बेटा, तो चीनी इसमें हम एक कटोरी डाल दिए हैं और चीनी को पिघलने देंगे। कढ़ाई को हमने नीचे उतार लिया दोस्तों, क्योंकि दूध हमारा जो है वो अच्छे से गर्म हो गया है। हाँ रखा उधर, उधर रखा, उधर रखा बाबू। दूध अच्छे से गर्म हो गया है। हाँ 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 हाँ। और चीनी जो है वो हमारी अभी गली नहीं है, तो दूध गर्म हो गया है। चीनी को हमें इसमें पिघलने के लिए छोड़ देना है, मेल्ट हो जाए हमारी चीनी अच्छे से। नहीं तो क्या होगा ना दोस्तों, अगर आग पे रखे रहेंगे तो इसकी चाशनी बन जाएगी। तो चाशनी हमें नहीं बनाना है, सिर्फ दूध में चीनी को मेल्ट करना है। तो दूध में हमारी जो चीनी है वो अच्छे से पिघल गई है। वापस से हम इसको चढ़ा देंगे चूल्हे पे और आंच को धीमी रखेंगे, यानी कि मीडियम रखेंगे। तो चीनी और दूध अच्छे से मिल गया है और दूध भी हमारा अच्छे से उबल चुका था। तो हम इसमें डाल देंगे ये छोटी इलायची पाउडर है, आधा चम्मच। और अब ये हम ढाई सौ ग्राम गरी का बूरा इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे मिलाएंगे। इसको नीचे उतार लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे दोस्तों मिल्क पाउडर, जो कि चार से पाँच बड़े चम्मच हमने लिए हैं, और इन्हें भी अच्छे से मिलाएंगे। बहुत ज़्यादा अभी ये जल रहा है तो इसे हमें ठंडा करना होगा, बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। मिल्क पाउडर को देखिए दोस्तों, हमने अच्छे से मिला दिया है और वापस से इसे हम फिर चूल्हे पे चढ़ाएंगे। अगर आप गैस पे बना रहे हो तो गैस को आप धीमी कर सकते हो, लेकिन हम चूल्हे पे बना रहे हैं तो इसलिए हमें बार बार उतारना पड़ रहा है।
अपना आंसू पोछो।
ये देखिए दोस्तों, जो हमारी कंसिस्टेंसी है इसका वो ठीक हो चुकी है और इसमें अब दूध कहीं भी नहीं है, दूध अच्छी तरह से जल चुका है और इसमें मावा बन गया है जल के। तो अब हम इसे नीचे उतारेंगे। धुआं इतना लग रहा है ना दोस्तों कि पूछिए मत। और ये देखिए मिक्सर को आप लोग देख लीजिए एक बार पास से। तो इसे अब हमें ठंडा होने के लिए छोड़ देना है और करीब दस मिनट में ये ठंडा हो जाएगा। अब हम इसको एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है हमारे लड्डू में से, जबकि लड्डू अभी बना नहीं है, पहले से ही मुंह में पानी आना शुरू हो गया है। तो इसे हम थोड़ा सा फैला देंगे दोस्तों ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और इसी तरह से इसे बर्फी भी बनाया जा सकता है इसी स्टेज पे। ये पास से देखिए इसे, इसी स्टेज पे यहाँ पे बर्फी भी बनाई जा सकती है। अगर आपको बर्फी बनानी है तो बस इसी स्टेज पे इसे इस तरह से फैला देना है और चांदी का वर्क वगैरह इस पे लगा देना है तो बर्फी बन जाएगी। पर हमें लड्डू बनाना है तो इसलिए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। लड्डू का मिक्सचर हमारा इधर गुनगुना हो रहा है दोस्तों, और थोड़ा सा और इसे ठंडा होने देंगे जब तक हम ये गरी का जो थोड़ा सा बूरा हमने निकाल के रखा है लड्डू में लगाने के लिए ऊपर से, तो इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो लड्डू का मिक्सर जो है वो हमारा अच्छी तरह से ठंडा हो गया है दोस्तों। थोड़ा सा गुनगुना है जितना जिस पे हम हाथ रख सकते हैं, ये देख लीजिए आप, बहुत अच्छे से इस पे हम हाथ रख सकते हैं। तो अब हम लड्डू को बनाना शुरू करते हैं और हम लड्डू को बनाएंगे नींबू के आकार का। अच्छे से बन भी रहा है, ये देखिए हाथों में नहीं चिपक रहा है ना, मीठा है तो इसलिए मक्खियों ने आना शुरू कर दिया है। और ये देखिए इस पे हम अच्छे से लपेट देंगे बनाने के बाद, ताकि देखने में लड्डू जो है वो हमारा अच्छा लगे।
चलो आप बनाओ, मैं लपेटूं।
तो हमारी माही आ गई है हेल्प करने के लिए हमारी। अगर हाथ में चिपक भी रहा है तो थोड़ा सा ऐसे इसे लगा लेना है, फिर बिल्कुल नहीं चिपकेगा। इसी तरह से हम सारे लड्डू को बना लेते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं।
पूरे दांत जाएंगे।
धीरे वाले धीरे धीरे, ये वाला ना धीरे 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 वाला ये वाला पूरा ही लेंगे। मम्मी को
और लावा है मूली न
और आलू, प्याज,
आलू, टमाटर, मिर्चा, प्याज रहा।
टमाटर।
क्या खोली?
ये देखिए दोस्तों, लड्डू हमारे बनके तैयार हो गए हैं और अब हम इन सबको ट्रांसफ़र करेंगे इस वाली प्लेट में। और आप लोग चखिए, चख करके बताइए कैसा बना है हमारा नारियल का यानी कि कोकोनट का लड्डू। काम किया है उम्र भर का हमें इनाम दिया है, भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना, भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना। ये लीजिए दोस्तों, प्लेट हमारी लग चुकी है। और कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा। और हाँ, जो भाई बहन हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। happy raksha Bandhan दोस्तों।